Hello friends, welcome in my YouTube channel radiology technical. Friends, आज का हमारा टॉपिक है हॉस्पिटल पोजीशन और रेडियोग्राफी पोजीशन या मेडिकल पोजीशन। फ्रेंड्स, आज हम पेशेंट के लिए हॉस्पिटल या रेडियोग्राफी प्रोसीजर में कौन-कौन सी पोजीशन यूज की जाती है इसके बारे में अपन डिटेल्स में जानेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए जानते हैं हॉस्पिटल पोजीशंस के बारे में। फ्रेंड्स, हमारी फर्स्ट नंबर पोजीशन है supine position. फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह पेशेंट की supine position होती है। इसमें पेशेंट सीधा लेटा होता है और पेशेंट का फेस सामने की तरफ होता है। लाइंग ऑन द बैक और विद द फेस अपवर्ड, मतलब पेशेंट पीठ के बल और चेहरा ऊपर करके लेटता है। It is called dorsal decubitus, मतलब supine position को अपन डोर्सल डिक्यूबिटस पोजीशन भी कहते हैं। अब अपन इस पोजीशन के पर्पज के बारे में बात करते हैं, मतलब इस पोजीशन का क्या उद्देश्य होता है। फर्स्ट नंबर है प्रोवाइड रेस्ट, मतलब मरीज को आराम देने के लिए। सेकंड है फिजिकल एग्जामिनेशन, मतलब supine position में अपन मरीज का कोई फिजिकल एग्जामिनेशन कर सकते हैं, जैसे मरीज का पेट दर्द हो रहा है उसे अपन देख सकते हैं, हेड का कोई एग्जामिनेशन करना है उसे अपन कर सकते हैं, चेस्ट का कोई एग्जामिनेशन कर सकते हैं। थर्ड नंबर है अंडरगोइंग एनेस्थेसिया देने के लिए। फोर्थ नंबर है वाइटल साइन, मतलब इस पोजीशन में अपन पेशेंट का बीपी, SpO2, रेस्पिरेशन रेट, ये सभी चीज़ें अपन इस पोजीशन में देख सकते हैं। सेकंड नंबर पोजीशन है prone position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि पेशेंट को इस प्रकार उल्टा लेटा दिया जाता है, मतलब पेशेंट का पेट नीचे की साइड और पीठ ऊपर की तरफ होती है। Lying on the chest with the face downwards, मतलब पेशेंट का मुंह नीचे की ओर और छाती के बल लेटा होता है। It is also called ventral decubitus, मतलब इस पोजीशन को अपन वेंट्रल डिक्यूबिटस भी कहते हैं। अब अपन इसके पर्पज के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट नंबर है रेडियोग्राफी एग्जामिनेशन करने में, है प्रोवाइड रेस्ट, मतलब मरीज को आराम देने के लिए। थर्ड नंबर है examination, treatment, surgery of the back, मतलब इस पोजीशन का यूज अपन बैक साइड का कोई एग्जामिनेशन, ट्रीटमेंट और सर्जरी के लिए करते हैं। थर्ड नंबर हमारी पोजीशन है Lateral position. यह पोजीशन दो प्रकार की होती है। फर्स्ट नंबर है right lateral position, second number है लेफ्ट Lateral position. इस फर्स्ट वाले डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह लेफ्ट Lateral position है और सेकंड वाले डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह राइट Lateral position है।
फ्रेंड्स, इस पोजीशन का यूज सबसे ज़्यादा रेडियोग्राफी प्रोसीजर में किया जाता है। फर्स्ट नंबर है right lateral position. X-ray beam passes through the patient from the left to right side of the body. मतलब इसमें एक्सरे बीम मरीज के शरीर से बाईं से दाईं ओर गुजरती है। सेकंड है left lateral position. X-ray beam passes through the patient from the right to left side of the body. मतलब इसमें एक्सरे बीम मरीज के शरीर के दाईं से बाईं ओर गुजरती है। अब इसके पर्पज के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट नंबर है इस पोजीशन का एनिमा में यूज किया जाता है और फ्रेंड्स इस पोजीशन का यूज रेडियोग्राफी प्रोसीजर में भी बहुत किया जाता है। सेकंड है रेक्टल टेम्परेचर, मतलब रेक्टल का टेम्परेचर मापने के लिए। थर्ड नंबर है to promote lungs and cardiac function, मतलब हमारे शरीर के फेफड़े और हृदय फंक्शन को प्रमोट करने के लिए इस पोजीशन का यूज किया जाता है। फोर नंबर पोजीशन है Oblique Position. फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Oblique Position होती है। इसमें पेशेंट तिरछा लेटा होता है। The patient is rotated at the angle of 45 degree from AP and PA और lateral for the oblique position. मतलब पेशेंट को Oblique Position के लिए एंटीरियर टू पोस्टीरियर या पोस्टीरियर टू एंटीरियर और लेटरल से 45 डिग्री के एंगल पर रोटेट किया जाता है। फाइव नंबर है Erect position. इस इमेज में आप देख सकते हैं कि यह Erect position होती है। इसमें पेशेंट एकदम सीधा खड़ा होता है। It is also called upright position, मतलब Erect position को अपराइट पोजीशन भी कहा जाता है। Patient stand in erect position, मतलब इसमें पेशेंट को Erect position मतलब एकदम सीधा खड़ा किया जाता है। अब इस पोजीशन के पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है फिजिकल एंड ऑर्थोपेडिक एग्जामिनेशन, मतलब ह्यूमन बॉडी का शारीरिक और ऑर्थोपेडिक के अध्ययन करने में। सेकंड है to assess posture balance and gait. Posture balance मतलब आसन संतुलन और चाल का आकलन करने के लिए इस पोजीशन का यूज किया जाता है और इस पोजीशन का यूज रेडियोग्राफी में भी बहुत किया जाता है। सिक्स नंबर है Fowler position. फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Fowler position होती है। इसमें पेशेंट को 45 से 60 डिग्री पर बैठाया जाता है। Patient lies supine with head of bed elevated up to 45 degree to 60 degree. मतलब पेशेंट का जो बेड होता है और बेड का जो हेड होता है उसे 45 से 60 डिग्री तक ऊंचा करके पेशेंट को लेटाया जाता है। मतलब इस पोजीशन में पेशेंट को न तो पूरी तरह से लेटाया जाता है और न ही पूरी तरह से बैठाया जाता है।
अब अपन इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है रिलीफ डिस्पेनिया, मतलब पेशेंट को सांस लेने की समस्या होने पर इस पोजीशन का यूज करते हैं। सेकंड है relief back and thigh muscles, मतलब कमर और थाई की मसल्स को आराम देने के लिए। थर्ड नंबर है ड्रेनेज फ्रॉम एब्डोमिनल कैविटी, मतलब मरीज के पेट को खाली करने के लिए इस पोजीशन का यूज किया जाता है। सेवन नंबर है Lithotomy position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह इस प्रकार Lithotomy position होती है। The patient lies on supine with hip and knee flexed at 90 degree, मतलब पेशेंट के हिप जॉइंट और नी जॉइंट को 90 डिग्री पर मोड़कर पेशेंट को टेबल पर लेटाया जाता है। अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है all gynaecological examination and treatment, मतलब सभी प्रकार के गायनाकोलॉजिकल एग्जामिनेशन जैसे एचएसजी और ट्रीटमेंट के लिए यह पोजीशन यूज की जाती है। सेकंड नंबर है नॉर्मल डिलीवरी में भी Lithotomy position यूज की जाती है। एट नंबर है Knee Chest position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Knee Chest position होती है। इसमें पेशेंट के हाथ और फेस को डाउन करा देते हैं और पेशेंट का बैक एरिया ऊपर उठा देते हैं। Patient lies prone on knee and chest, मतलब पेशेंट के घुटने और चेस्ट के बल लेटा दिया जाता है। अब इसके पर्पज के बारे में जान लेते हैं। फर्स्ट नंबर है रेक्टल एग्जामिनेशन में, सेकंड नंबर है वेजाइना एग्जामिनेशन में, थर्ड नंबर है सिग्मोइडोस्कोपी में इस पोजीशन का यूज किया जाता है। नाइन नंबर है Trendelenburg position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Trendelenburg position होती है। इसमें पेशेंट के पैर थोड़े ऊपर की ओर और, और पेशेंट का सिर थोड़ा डाउन होता है। The patient lies supine with head 40 degree lower than feets, मतलब पेशेंट के जो पैर होते हैं उससे 40 डिग्री नीचे पेशेंट का हेड करके लेटा दिया जाता है। अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है हाइपोटेंशन, मतलब कम रक्तदाब होने पर, क्योंकि पूरे शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन सही से नहीं हो पाता, इसलिए यह पोजीशन यूज करते हैं। सेकंड नंबर है पेल्विक एग्जामिनेशन और सर्जरी, मतलब पेल्विस का कोई एग्जामिनेशन करने में या पेल्विस की कोई सर्जरी करने के लिए इस पोजीशन का यूज करते हैं। टेन नंबर है Reverse Trendelenburg position, मतलब यह पोजीशन Trendelenburg position से अपोजिट होती है। फ्रेंड्स, इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Reverse Trendelenburg position होती है। इसमें पेशेंट का सिर थोड़ा ऊपर होता है और पेशेंट के पैर डाउन हो, मतलब नीचे होते हैं। Patient lies supine with head upper than feets, मतलब इसमें पेशेंट पीठ के बल लेटा होता है और पेशेंट का जो हेड होता है वह पैरों से थोड़ा ऊपर होता है।
अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। GERD मतलब गैस्ट्रो इसोफेजियल रिफ्लेक्स डिजीज में इस पोजीशन का यूज किया जाता है। 11 नंबर है rose position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह rose position होती है। इसमें पेशेंट की गर्दन या नेक के पीछे एक पिलो या तकिया लगा देते हैं, जिससे पेशेंट का सिर थोड़ा ऊपर उठ जाता है। Patient lie supine with hyper extension of neck, मतलब इस पोजीशन में पेशेंट को supine position में लेटाया जाता है और पेशेंट की नेक होती है वह हाइपर एक्सटेंशन कर दी जाती है। अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है GERD मतलब गैस्ट्रो इसोफेगस रिफ्लेक्स डिजीज में। सेकंड है ड्यूरिंग टॉन्सिलेक्टोमी, मतलब टॉन्सिलेक्टोमी के दौरान इस पोजीशन का यूज करते हैं। ट्वेल्व नंबर है Cardiac position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Cardiac position होती है। इसमें पेशेंट के दोनों पैर स्ट्रेट मतलब सीधे होते हैं और पेशेंट बेंड करके बैठा होता है और पेशेंट के सामने दो से तीन पिलो रखकर सिर उन पर टिका देता है। Patient is sitting position lean forward on our bed table, मतलब इस पोजीशन में पेशेंट बेड के ऊपर टेबल पर आगे की तरफ झुककर बैठा होता है। अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है सीवियर डिस्पेनिया, मतलब सांस लेने की ज़्यादा समस्या होने पर। सेकंड नंबर है कार्डियक प्रॉब्लम होने पर इस पोजीशन का यूज किया जाता है। थर्टीन नंबर है Sitting position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Sitting position होती है। इसमें पेशेंट एकदम सीधा बैठा होता है। यह नॉर्मल पोजीशन होती है और कंफर्टेबल पोजीशन भी होती है। अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है physical examination of head, neck, anterior और पोस्टीरियर थोरेक्स, मतलब पेशेंट के हेड, नेक, एंटीरियर और पोस्टीरियर थोरेक्स के एग्जामिनेशन में इसका यूज करते हैं। सेकंड है to assess the vital sign, मतलब वाइटल साइन का आकलन करने के लिए इस पोजीशन का यूज भी किया जाता है। फोर्टीन नंबर है Dorsal Recumbent position. इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Dorsal Recumbent position होती है, मतलब इस पोजीशन में supine position के साथ पेशेंट के नी बेंड होते हैं। अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है वेजाइनल एग्जामिनेशन में, सेकंड है रेक्टल एग्जामिनेशन में, थर्ड नंबर है फीमेल कैथेटराइजेशन में, मतलब महिलाओं के कैथेटराइजेशन में इस पोजीशन का यूज किया जाता है। फिफ्टीन नंबर है Sims position.
इस डायग्राम में आप देख सकते हैं कि यह Sims position होती है। इस पोजीशन में पेशेंट prone position मतलब उल्टा लेटा होता है और पेशेंट का एक पैर और एक हाथ दूसरी साइड से थोड़ा ऊपर होता है। मतलब prone position और lateral position के बीच की पोजीशन को हम Sims position कहते हैं। The patient lies on left side turn prone at 45 degree, lower leg extended, upper leg flexed at knee 45 to 90 degree. मतलब पेशेंट को लेफ्ट साइड 45 डिग्री करवट लेकर लेटाया जाता है और पेशेंट का निचला पैर फैला हुआ होता है और पेशेंट का अपर लेग नी जॉइंट पर 45 से 90 डिग्री पर फ्लेक्स्ड मतलब मुड़ा हुआ होता है। अब इसके पर्पज के बारे में जानते हैं। फर्स्ट नंबर है एनिमा में इसका यूज किया जाता है। सेकंड है रेक्टल एंड वेजाइनल एग्जामिनेशन में इस पोजीशन का यूज किया जाता है। तो फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक यहीं कंप्लीट होता है। फ्रेंड्स अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और radiology technical चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।